आप लोग उम्मीद करते हैं आप लोग बिल्कुल अच्छे होंगे और मैं काफ़े टाइम से अपना व्लॉग को नहीं डाल रहे थी क्योंकि बीते समय में मेरा थोड़ा तब्वित भी आच्छे नहीं था और मैं कहीं बहार भी नहीं चाप आ रहे थी इसके वज़े से बट अभी मैं राजी आई हूं कुछ काम से तो आज लुकिली नौ तारिक है और आज विश्व आदिवासी दिवस है और आज मौसम भी बहुत अच्छा है काफ़े टाइम से बारिश हो रहा था बट आज बारिश रुक है तो हम लोग डिसाइड कि आज हम लोग बहार जाएंग को देखेंगे व्लॉग को देखेंगे तो आपके लिए भी नया होगा तो मैं कोशिश करते हूं कि जितना ज्यादा हो सके मैं आप लोग को दिखा सकूं तो आज के व्लॉग में मेरे साथ बने रहें और आप सभी को विश्व आदे वासी दिवस की धेर सारी सुद काम हम लोग साथ जारे रोशनी देखो रिच्चा और यहां और जैसे हम लोग न्यूक्लेस मॉल के पास पहुंचे तो देखें जो मनिपूर में इंसिडेंट हुआ है उसको लेकर राली निकला था तो हम लोग भी शामील हो गए राली में है ट्में हम सार्मकरों अरली जागी हम ड्रीन करों खार। वो ठीकल्स तो हम् और शोग beginning और ये उपर के हिस्से तो दिख रहा है जहां पर लाइन है वहां पर म्यूजियम है कि हमेशे नहीं खुला रहते हैं तर आज खुला हुआ हुआ है अज बहुत भीड़ है और काफी खुला हुआ है एक बद जब आये थी तो समय इंपे घास में भी नहीं चलने दिया जा रहा था बट आज खुला है और अच्छे से बहुत भीड़ है और बहुत अच्छे से लोग देख रहे हैं घूम रहे हैं तो लोगी मजा ले रहे हैं कि हम लोगों को थोड़ा बहुत डांस परफॉर्मिंस देखने को मिलेगा पर शायद अभी शुरू हुआ नहीं है या तो खतम हो गया है और एक छे बज़े से है प्रोग्राम पैशन सो और तो और आज काफी भीड़ है और हम लोग उपर भी गये बहुत भीड़ था जाने दिखाए तो भी हम लोग यहां से निकलते हैं तो भी हम लोग आए हैं रांची में जो नया मॉल खुला है रातू रोड के रातू रोड के जस खोड़ा आगे बढ़ेंगे चौक से वहीं पर है हम लोग घूमते और आप लोगो भी खाते हैं है जाए है लोग जोगो दोग गव घप है जोग जिए भी हम अवा वहां दोगव को जोग बढ़ेंगे शोगोगः सो भी हम लोगव को जोगवें बढ़ेंगे को पिल में पोल को प्रूमते हैं कर दो दो नहीं कि अ कर दो है। अभी बहुत सारा ओपन नहीं हुआ है कुछ-कुछ बाकी है अंडर कंश्रक्शन है जो जब वो खुलेगा तो और भी अच्छा लगेगा वे गिंचुन के अच्छा शॉप दिखेगा आपको यहां पर जो ब्रांड है अभी सब बन रहे हैं बट अच्छा है जैसे कि मैं बताई कि अभी भी बहुत कुछ खुलना बाकी है और हम लोग उपर आयते हैं फुट कोट में और सोचे कुछ खाएंगे बट अभी सिर्फ केप सी ओपन हुआ है और बाकी सब अंडर कंस्ट्रक्शन है तो इसे लिए काफी भीड़ था केप सी के लाइन में और उमीद देते हैं कि बहुत जल्दी बाकी सब खुल जाएगा क्योंकि पीजा वाला तो कल खोल देगा बोला और बाकी का तो पता नहीं सब धीरे धीरे चालू करेगा और भी फ्लोर्स है ब बहुत बड़ा बना रहा है अच्छा बना रहा है बहुत बड़ा बना रहा है